वेलकम बैक गाइस दिस इस टेक ट्विक्स और आज हम बात करने वाले हैं कि क्यूं आपको एक एंटिवाइरस नहीं खरीदना चाहिए सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स केस्टार्टेट सबसे पहले तो एर मैं ये बात क्लियर करनूं कि मेरी कोई परसनल दुश्मन ही नहीं है किसी भी एंटिवाइरस से बट एर कुछ ऐसी जनुवन बाते होती हैं जो मैं आप से करूँगा और जिनें आप भी गलत नहीं बोल पाओगे तो एक नॉर्मल यूजर अपने पीसी में जादा से जादा क्या करता होगा अपना ओफिस का काम या तो वो स्टड़ी करता होगा या फिर वो गेमिंग करता होगा और या फिर वो चोटी मोटी वेब सर्फिंग करता होगा और अगर आप भी एक normal user हो तो seriously आपको कोई भी additional antivirus को pay करने की ज़रूद नहीं है या फिर उसके subscription खरीदने की कोई ज़रूद नहीं है और अगर आपने subscription खरीद के रखा है तो trust me you are wasting your money. Now, you will be thinking if we will not use paid antivirus then who will protect our PC? The answer is simple, your own PC. Yes, this is true, just use Windows Defender. Windows Defender comes with all the necessary features which a good antivirus should have. और सबसे अची बात यह है कि यह antivirus free होता है. जो कि of course आपको पता होगा but most of the लोग इसे use नहीं करते हैं यह सोच के कि यह total protection नहीं है. नहीं देता है but यह बहुत बड़ी गलत फैमी है. And the good thing is Windows Defender is free and it gets regular virus definition updates too. It's okay, अगर आपको अभी भी paid antivirus खरीदना है तो आपको कोई नहीं रोकेगा but आपको मेरी यह बाते जरूर सुननी पड़ी के पहले. It makes your PC choppy. See, for total protection, you have to keep your antivirus running all the time. And most of the antivirus, almost every antivirus comes with heavy system memory usage. When you will use heavy softwares or even browser like Chrome, जो कि most of the लोग use करते हैं, then your PC will face a lot of issues. और आपका PC आपको चौपी साफील होने लग जाएगा. जो कि यार, आपके PC के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है. आपके PC के हेल्थ के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है. और अगर आप एक hard drive यूज़ करते हो, तो आपके data loss का बहुत बड़ा chance है. और अगर आपको हमेशा से आपका PC slow लगता है, और आपको कही न कहीं ये फील होता है कि आपका antivirus सच में आपके PC को slow करता है, तो प्लीज अपने PC के भावनाओं को समझो. वो चीक-चीक के कह रहा है कि इस antivirus को delete करो, प्लीज मैं नहीं सह पाऊंगा. अब बात करते हैं second point की. It gives you incomplete protection, क्योंकि it needs subscription. ये चीज सीधा-सीधा आपके भावनाओं के साथ खेलती है, क्योंकि आपको अपना PC तो safe रखना है, और उसके लिए आपको एक interval के बाद pay करते रहना पड़ेगा. और अगर आपने pay नहीं किया, तो बार-बार ये notification दे दे के, कि your PC at risk. जबकि आपका PC किसी risk में नहीं होता है, आपको बस ये मन में बात बिठा दी जाती है, कि आपका PC risk में है, आप please subscription ले लो हमारा. तो ये सब आपकी भावनाओं के साथ खिलवाड़ है, please ऐसे जहांसों में नहां आएं. If you have a trial activation, और या फिर आपका subscription खतम हो गया, then your antivirus will not protect your PC. For example, या तो वो अपने online threat protection को बंद कर देगा, या फिर आपके system में deep cleaning, यानि कि घुस-घुस के viruses को scan करना बंद कर देगा, जो कि आप बिलकुल नहीं चाहोगे. क्योंकि अगर इसी बीच आपके system पे कोई virus आता है, जो थोड़ा तगड़ा होता है, तो यार, possibilities है कि आपका PC virus से infect हो जाए. Frequent ads for premium version. Again, if you are using free trial version, then you must have noticed again and again popping notifications, which will tell you to upgrade to pro. So guys, ये थे वो बड़े reason कि क्यों आपको एक antivirus नहीं खरीदना चाहिए. In my opinion, आज के time में everyone knows how to use PC and how to keep it protected from any kind of viruses. And if you don't know, please give some time in exploring, learning about your PC. और मुझे पता है, आप मेरी बात का बुरा नहीं मानोगे. At the end, मैं सिर्फ आपको यही बात कह सकता हूँ की choice आपकी है. And again, I will tell you, if you are not a normal user, और आपका बहुत सारा data online store है, और आपको अपने बहुत सारे security reasons की वज़े से एक paid antivirus use करना पढ़ रहा है, तो please use करते रहो, उसे change करने की कोई ज़रत नहीं है. But for a normal user, Windows Defender is best, और उन्हें और कोई antivirus डालने की ज़रूरत नहीं है. So, मुझे अपना टाइम देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मैं आपसे मिलता हूँ अगली वाले वीडियो में, तब तक के लिए for tech का ग्यान, do subscribe to our channel, Tech Twix, signing out.